आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि a convex lens of focal length 20 centimetre and a concave lens of focal length 10 centimetre are placed 10 centimetre apart with their principal axis coinciding. A beam of light traveling parallel to the principal axis and having a beam diameter 5 mm is incident on the combination so that the emergent beam is parallel to the incident one and find the beam diameter of emergent beam. ठीक है, ये बात हो गई। तो देखो क्या होगा, एक convex lens है, let us say this is the convex lens, और एक concave lens है, ये अपना हो गया concave lens. ठीक है, अब क्या है, इस सिस्टम पे एक बीम फॉलो, बीम फॉल करती है। ठीक है, let us से यहाँ से कोई बीम आ रही है इस तरह से, इस तरह से, मैं इसको दूसरा कलर से दिखा देता हूँ ताकि विजिबल हो, इस कलर, इस तरह से, इस तरह से और इस तरह से। ठीक है, अब देखो अगर ये इनफाइनाइट से आ रही है पैरेलल बीम तो डेफिनेटली इसके फोकस पे जाके मिलेगी। ठीक है, यानी कि अगर इसकी focal length कितनी है, 20 सेंटीमीटर है, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस 10 सेंटीमीटर है, तो ये बीम कहाँ जाएगी, यहाँ से 10 सेंटीमीटर आगे। ठीक है, और यहाँ पे फोकस हो जाएगी, यानी कि ये बीम कुछ इस तरह से जा रही होंगी। ठीक है, इस तरह से जा रही होगी और ये इस तरह से फाइनली जा रही होगी। ठीक है, मैं इसको भी थोड़ा क्लियर बना देता हूं ताकि समझ में आए। ठीक है, तो ये इस तरह से जा रही होगी। ठीक है, अब देखो ये फोकस हो गया इसका। ठीक है, क्योंकि इनफाइनाइट से आ रही है तो ऑब्वियसली फोकस पे सेंटर्ड होंगी सारी की सारी रेज। ये क्या करता है convex lens, सबको कन्वर्ज कर देगा अपने फोकस पे। ठीक है, तो अब ये बन गया भाई हमारे पास पॉइंट ऑब्जेक्ट। अब इसकी focal length हमें दे रखी है 10 सेंटीमीटर, इसका मतलब भाई ये तो इसके भी फोकस पे है, इसके फोकस पे है देखो। ठीक है, और ये क्या है, इसके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, रेज इधर से आ रही है, ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, तो इसका मतलब इसकी इमेज जो बनेगी वो कहाँ बनेगी, इंफिनिटी पे बनेगी। अब बात करते हैं बीम डायमीटर की। ठीक है, देखो असलियत में होगा क्या, ये अगर हमारा कोई convex lens है, ठीक है, और ये अगर हमारा कोई concave lens है, ठीक है, ऐसा ही कुछ सिस्टम है, और इनकी प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ है, ये रही प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, अब देखो भाई कोई बीम आती है, लेट से ये बीम आ गई, ठीक है, ये बीम आती है ऐसे, ये क्या करेगा, इसको नीचे करेगा, सॉरी इसको थोड़ा बड़ा दिखाते हैं। ठीक है, लेट अस से ये कोई बीम आ रही है, ये बीम आ रही है, ये क्या करेगा, इसको सेंटर करने की कोशिश करेगा, और ये क्या करेगा अगेन इसको इधर भेज देगा। ठीक है, सिमिलर रे यहाँ से आएगी, ठीक है, इस तरह जाएगी और इस तरह निकल जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ से जो ऑब्जेक्ट की इमेज बन रही है फर्स्ट, वो कहाँ बन रही है, 10 सेंटीमीटर पे, यानी कि यहाँ कहीं बन रही है। तो देखो इस ट्रायंगल को मैं यूज कर सकता हूँ, ये क्या है, 10 सेंटीमीटर है, और ये क्या है, ये आपके पास 10 सेंटीमीटर है, दोनों के बीच की डिस्टेंस 10 सेंटीमीटर ही है ना, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रायंगल में क्या लिख सकता हूँ, ये एंगल और ये एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे। अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा है, ठीक है। तो ये हो गया बीम डायमीटर, ये मुझे फाइंड करना है, ठीक है, ये मुझे गिवन है, ठीक है। तो लेट से टेन थीटा क्या होगा, देखो ये डिस्टेंस, ये आधी डिस्टेंस डिवाइडेड बाय 10, यानी कि आ, ये डिस्टेंस मैं जो अभी ग्रीन कर रहा हूं ये वाली डिस्टेंस, ठीक है, ये वाली डिस्टेंस, ठीक है, टेन थीटा होगा और डिवाइडेड बाय ये 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आ, मैं लिख सकता हूं, ये देखो ट्रायंगल क्या हो गई, सिमिलर हो गई, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, क्योंकि टेन थीटा इनमें एंगल सेम है। तो मैं यहां से क्या लिखूंगा कि x, let us ये डिस्टेंस है x, तो x upon ten is equals to this, this distance is how much, ये है बीम रेडियस, बीम की डायमीटर तो 5 थी, तो ये कितनी है 2.5, तो लिखूंगा 2.5 अपॉन 20, क्योंकि यहां से और यहां तक के ट्रायंगल में ये डिस्टेंस कितनी है 20 हो गई, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल में, बड़े वाले ट्रायंगल में, ठीक है, ये, ये और ये वाले ट्रायंगल में, है ना, यहाँ वाले में। तो ये बन गया आपके पास में x की वैल्यू 2.5 बाई 2, ठीक है, x की वैल्यू क्या बन गई 2.5 बाई 2 बन गई। लेकिन मुझे तो बीम डायमीटर फाइंड करने को बोला है, बीम डायमीटर क्या है 2x है, ये तो बीम रेडियस है, बीम डायमीटर तो इधर भी इतना है ऊपर भी उतना है, तो बीम डायमीटर जो होगा वो कितना होगा, वो होगा आपके पास में x इंटू टू, यानी कि 2.5 बाई टू इंटू टू, तो ये आ गया आपके पास 2.5 सेंटीमीटर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।